Bhalai ki Jeet. शेर सिंह नाम का एक किसान था। वह बड़ा घमंडी और झगड़ालू था। गांव वाले भी उससे दूर ही रहते थे। उस गांव में कृपाल सिंह नाम का एक किसान आकर बस गया। वह मीठा बोलता था और सबकी सहायता करता था। गांव वालों ने कृपाल सिंह से कहा, तुम शेर सिंह से दूर रहना, वह बहुत झगड़ालू है। कृपाल सिंह ने हंसकर कहा, शेर सिंह मुझसे झगड़ा करेगा तो मैं उसे सही पाठ पढ़ा दूंगा। शेर सिंह को यह बात ज्ञात हुई। वह क्रोध से लाल पीला हो गया। एक दिन उसने कृपाल सिंह से खेत में अपने बैल छोड़ दिए। कृपाल सिंह ने बैलों को खेत से बाहर कर दिया, परंतु शेर सिंह से कुछ नहीं कहा। एक बार कृपाल सिंह के एक मित्र ने उसके लिए मीठे तरबूज भेजे। कृपाल सिंह ने सभी गांव वालों के घर एक एक तरबूज भेज दिया। शेर सिंह ने तरबूज कहकर यह लौटा दिया कि वह भिखारी नहीं है। बरसात आई। शेर सिंह ट्रैक्टर ट्रॉली में अनाज भरकर शहर चला। नाले में ट्रैक्टर फंस गया। बहुत प्रयास करने पर भी ट्रैक्टर नहीं निकला। रात हो गई, लेकिन शेर सिंह के व्यवहार के कारण कोई भी गांव वाला उसकी सहायता के लिए नहीं आया। कृपाल सिंह को भी यह बात ज्ञात हुई। वह तुरंत अपना ट्रैक्टर लेकर नाले पर पहुंचा। शेर सिंह ने कहा, मुझे तुम्हारी सहायता नहीं चाहिए, तुम लौट जाओ। कृपाल सिंह बोला, तुम जितना भी क्रोध करना चाहो करो, पर मैं तुम्हें रात में ही अकेला नहीं छोड़ सकता। कृपाल सिंह ने मोटी जंजीर शेर सिंह के ट्रैक्टर को अपने ट्रैक्टर में बांध दी। थोड़े ही प्रयास में फंसे हुए ट्रैक्टर ट्रॉली बाहर निकल आए। शेर सिंह का घमंड चूर हो चुका था। उसे अपने व्यवहार पर पछतावा हुआ। अब शेर सिंह पूरी तरह बदल गया। भलाई ने बुराई पर विजय प्राप्त की।